नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities. मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। बिहार में राजनीतिक हलचल तेज हो गई है और बिहार को लेकर के Delhi में भी गहमा गहमी बढ़ गई है। आपको बता दें कि Amit Shah ने Bihar BJP के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary को आनन फानन में Delhi बुलाया है और Samrat Choudhary के साथ साथ Bihar BJP के सह प्रभारी भीखूभाई दलसानिया और पूर्व उप मुख्यमंत्री रेणु देवी Amit Shah से मिलने पहुंच चुके हैं। आपको बता दें कि Amit Shah की भी नज़र बिहार के ऊपर है, Nitish Kumar के ऊपर है। पिछले कई दिनों से जो खबरें चल रही है कि Nitish Kumar फिर से एनडीए में आना चाहते हैं, Nitish Kumar इंडिया अलायंस में नाराज़ हो गए हैं। आपको बता दें कि पिछले कई दिनों से Bihar BJP के नेता भी Nitish Kumar के ऊपर नरम हो गए थे और लगातार लालू यादव, तेजस्वी यादव के ऊपर वो आक्रामक नजर आ रहे थे, Nitish Kumar के ऊपर बिल्कुल शांत थे। और अब Bihar BJP के नेताओं के साथ Delhi में Amit Shah की बड़ी बैठक हो रही है और Amit Shah बिहार को लेकर के चर्चा कर रहे हैं कि बिहार में क्या करना चाहिए। आपको बता दें कि Nitish Kumar 2022 में बीजेपी का साथ छोड़ करके वो RJD के साथ बिहार में सरकार बनाए थे, तेजस्वी यादव डिप्टी सीएम बन गए थे। लेकिन पिछले कई महीनों से Nitish Kumar को लेकर के जो खबरें आ रही थी कि Nitish Kumar इंडिया अलायंस में नाराज़ चल रहे हैं, उनके मन मुताबिक Nitish Kumar के मन के अनुसार वहां पे कामें नहीं हो रही है, इसीलिए वो इंडिया अलायंस छोड़ना चाहते हैं। और अब Delhi में भी बिहार को लेकर के काफ़ी ज़्यादा गहमा-गहमी बढ़ गई है। Amit Shah हो या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, सबकी नज़रें बिहार के ऊपर है और इसके ऊपर है कि Nitish Kumar का अगला कदम क्या होता है। Nitish Kumar को लेकर के Bihar BJP के जो नेता हैं, प्रदेश अध्यक्ष हों या जितने सीनियर लीडर हैं Bihar BJP के, वो सभी Amit Shah के संपर्क में, Amit Shah लगातार उन लोगों से फीडबैक ले रहे हैं बिहार को लेकर के कि बिहार में चल क्या रहा है, बिहार में लोगों की जो नज़रिया है और कार्यकर्ताओं का जो मनोबल है या कह सकते हैं जो विचार है, व्यवहार है, Nitish Kumar को लेकर के क्या सोच रहे हैं। Bihar BJP के कार्यकर्ता एक एक पॉइंट पे Amit Shah फीडबैक ले रहे हैं अपने नेताओं से। आपको बता दें कि जो शीर्ष नेतृत्व है बीजेपी का, वो पहले ही Nitish Kumar को लेकर के बैठ के कर चुका है और वहां पे जितने नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों या फिर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda हों या गृह मंत्री Amit Shah, सभी लोग Nitish Kumar को लेकर के काफ़ी ज़्यादा गंभीर हैं और सभी की निगाहें बिहार के ऊपर है कि बिहार में क्या होगा। आपको बता दें कि RJD भी चुपचाप है। RJD की ओर से भी लगातार ये कहा जा रहा है कि इंडिया गठबंधन मजबूत है, Nitish Kumar इंडिया गठबंधन में ही है। लेकिन JDU चुपचाप है, न JDU उधर कुछ बोल रही है न उधर कुछ बोल रही है, न JDU इस बात को खंडन कर रही है कि वो महागठबंधन में नाराज़ चल रहे हैं और न ही वो ये कह रही है कि वो इंडिया गठबंधन में ही रहेंगे। आपको बता दें कि जेडीयू के लोग बिल्कुल साइलेंट हैं और वो दिल्ली देख रहे हैं कि दिल्ली से क्या फैसला होना है। आपको बता दें कि जो कुछ भी Nitish Kumar को लेकर के फैसला करना है वो नरेंद्र मोदी और अमित शाह को। क्या ये दो नेता फिर से Nitish Kumar को लेने के मूड में हैं? क्या नरेंद्र मोदी हरी झंडी दे चुके हैं बीजेपी को कि Nitish Kumar को फिर से बीजेपी और एनडीए के साथ बुलाया जाए? क्या 2024 लोकसभा चुनाव से पहले बिहार में एक बड़ा सत्ता परिवर्तन होने जा रहा है? क्योंकि जो इंडिया अलायंस की जो कह सकते हैं कि जो सबसे मजबूत स्तंभ है Nitish Kumar ही थे, Nitish Kumar ही इंडिया अलायंस को मजबूती के साथ घूम घूम करके उन्होंने बनाया। लेकिन क्या Nitish Kumar अब इंडिया गठबंधन को छोड़ करके एनडीए के साथ आने जा रहे हैं? क्योंकि Delhi में Bihar BJP के नेताओं के साथ Amit Shah की बड़ी बैठक है और इस बैठक में अमित शाह बिहार को लेकर के रात में क्या निर्णय करेंगे। आपको बता दें कि आनन फानन में सभी नेताओं को पटना से दिल्ली बुलाया गया, अमित शाह खुद बुलाए हैं और अपने घर पे। आपको बता दें कि रात का वक्त है और इस ठंड के मौसम में काफ़ी ज़्यादा ठंड है, Delhi में भी ठंडी ज़्यादा है और बिहार में भी, लेकिन राजनीति के काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुकी है। बिहार को लेकर के Nitish Kumar ने एक बार फिर से हलचल पैदा कर दी है। बिहार की राजनीति के साथ साथ देश की भी राजनीति में क्या Nitish Kumar फिर से एनडीए में आने जा रहे हैं? Nitish Kumar के ऊपर पूरे देश की निगाहें टिकी हुई है। दिल्ली से सौरभ राय, लाइव सिटी।